जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Him Rakshak यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं HPPSC PYQs की क्लास नंबर नाइन्थ। आप सभी को पता है ये सीरीज़ आपके लिए खास क्यों है, क्योंकि हम इस सीरीज़ में एक क्लास में पूरे एक पेपर को कंप्लीट करते हैं, इसलिए आप सभी के लिए ये सीरीज़ खास है। ठीक है, आपको एचपी पुलिस के लिए इसका बेनिफिट ये होगा कि आपको ये पता चल जाएगा कि आपका जो एग्ज़ाम लेने वाला एचपीपीएससी है वो किस प्रकार से क्वेश्चन डालता है, उसका माइंडसेट क्या है, वो समझने के लिए ही हमने ये सीरीज़ आप सभी के लिए शुरू की है। समझ गए? आठ क्लासेस कंप्लीट हो चुकी हैं। यदि अभी तक आपने वो नहीं देखी हैं तो वो भी जरूर देखिएगा। यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चलिए जी, आपके सामने पहला क्वेश्चन ये रहा। दो क्वेश्चन हैं। देखिए, जो ये पेपर हुआ था, ठीक है, उसमें केवल इंग्लिश लैंग्वेज थी। ठीक है, आपकी सहूलियत के लिए हमने आपको हिंदी में भी ट्रांसलेट करके सामने आपके पेश किया है। ठीक है, क्वेश्चन 81 पढ़िए। अच्छा, 80 क्वेश्चन जो थे ना, 80 इससे पहले के 80 क्वेश्चन जो थे, ये पेपर था assistant professor assistant professor chemistry का। ठीक है, इसके पहले के जितने भी 80 क्वेश्चन थे वो केमिस्ट्री के रिलेटेड थे। ठीक है, वो पुलिस में नहीं आ सकते हैं। जी एचपीजी के क्वेश्चन थे, इंडियन जीके के क्वेश्चन होंगे अगले। ठीक है, वो एचपीपीएससी हिमाचल प्रदेश पुलिस के लिए पूछ सकता है, वही क्वेश्चन होंगे जो इंपॉर्टेंट है और पूछ सकता है वो। ठीक है, तो 81 है आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन क्या है? In which region of HP is Serolsar lake? बताना है आपको। सरयोलसर लेक जो झील है हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र में है, बताइए। जलोड़ी कुल्लू, करसोग मंडी में, या फिर पांगी चंबा में, कोटगढ़ शिमला में, बताइए। शाबाश। अच्छा, कहीं कहीं एचपीपीएससी सरयोलसर पूछ रहा है, कहीं कहीं ये सरवालसर भी पूछ रहा है, दोनों एक ही है। ठीक है, आंसर एक ही होगा। तो आंसर क्या है? ये कुल्लू में है। कुल्लू में कहाँ है? जलोड़ी में है। ठीक है, option A is the correct answer. देखिए, आपने बिल्कुल ध्यान से क्वेश्चन को समझना है और एग्जाम पैटर्न को समझने की कोशिश करनी है कि इसका एचपीपीएससी का माइंडसेट क्या है, ये किस प्रकार से घुमाकर क्वेश्चन पूछ रहा है। ठीक है, यदि पीएचक्यू या फिर फॉरेस्ट गार्ड या फिर कोई भी अनदर बोर्ड पेपर डालता तो सिंपल वहां पर पूछता कि हिमाचल प्रदेश में सरवालसर झील कहाँ है या फिर किस जिले में है। ठीक है, ये उल्टा पुल्टा करके क्वेश्चन पूछते हैं, वो आपने ध्यान रखना है। ठीक है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। चलिए बात आती है कुल्लू में। कुल्लू में और झीलें भी है, साथ साथ वो भी आपको सुनकर चलना है। मैं आपको सुनाऊंगा, आपको ध्यान से सुनना है। कुल्लू में जैसे कि नैनसर है, ध्यानसर है, फिर आपकी दयोरी है, हंसा, दशहर, ठीक है, फिर भृगु झील है, फिर मानतलाई झील है, ठीक है, श्रृंगत्रुंग झील है, ठीक है, ये सारी की सारी झीलें आपकी कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में हैं। फिर नेक्स्ट ऑप्शन है आपका मंडी डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, मंडी डिस्ट्रिक्ट की बार बार HPPSC पूछ रहा है कुमारबा झील कहाँ है, तो आपको ध्यान में रखना है मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। ठीक है, कुमारबा हो गई, पराशर, कुंतवियोग। अच्छा, कुंतवियोग जो झील है ना, कुंतवियोग, इसका नाम पूछा जाता है कि कुंतवियोग का नाम के पीछे कहानी क्या है। अच्छा, आप सभी को पता है जो महाभारत हुई थी उसमें एक पात्र या फिर एक किरदार का नाम था, पांडवों के मम्मी का नाम था कुंती देवी। ठीक है, झील का नाम क्या है? कुंतवियोग। इसमें कहानी क्या है? कुंती देवी जी को प्यास लगती है, प्यास बुझाने के लिए उनके बेटे अर्जुन ने क्या किया, एक तीर लगाकर वहां पर झील का निर्माण किया और अपनी माता जी कुंती जी की प्यास उन्होंने इस झील के निर्माण से बुझाई थी, तो ही इसका नाम कुंतवियोग पड़ा। ठीक है जी। नेक्स्ट है रिवालसर झील, कामरूनाग झील, कालसर झील, फिर आपकी सुख सागर झील, ठीक है, लीलासार झील, ये सारे की सारे आपने याद रखनी है। नेक्स्ट है चंबा। चंबा के लिए सबसे खास झील जो है वो है मणिमहेश झील। ठीक है, बार बार पूछा जाता है मणिमहेश झील कहाँ है, तो मणिमहेश होगी, गड़ासरू, महाकाली, ख-, खजियारा आपकी होगी, फिर आपकी लामा और चमेरा। ठीक है, ये सारी की सारी आपकी चंबा डिस्ट्रिक्ट की झीलें हैं। नेक्स्ट है आपका चंबा डिस्ट्रिक्ट, अपना शिमला डिस्ट्रिक्ट। शिमला भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। शिमला में क्या है? शिमला में आपकी सबसे इंपॉर्टेंट झील है चंद्रनाहन झील। ठीक है, चंद्रनाहन झील, तनुजुब्बल झील, गढ़कुफर झील, कराली, बदनोसर, ठीक है, ये सारी की सारी आपकी शिमला डिस्ट्रिक्ट की झील है। नेक्स्ट है, देखिए एक क्वेश्चन है, अभी तक हमने एक ही क्वेश्चन डिस्कस किया है, बट इसके साथ साथ जो भी 360 डिग्री इफेक्ट बन रहे हैं वो भी आपको साथ साथ क्लियर हो रहे हैं कि नहीं।
ठीक है, इसी बात कर वीडियो को आपने लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। चलिए जी सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा, from where does Pabbar river originated. ठीक है, क्या है क्वेश्चन, हिंदी वाले देख लो, पब्बर नदी कहाँ से निकलती है? सिंपल सा क्वेश्चन है, आप सभी को ये बताना है पब्बर नदी कहाँ से निकलती है। ऑप्शन जो ए है वो है चूड़धार जो कि सिरमौर में है, चांसल पीक रोहड़ू, कल्पा किन्नौर, खड़ा पत्थर जुब्बल। बताइए, शाबाश। थोड़ा सा क्लियर कर दूं। अच्छा, मेरे को सबसे पहले यह बताना है आपको, जैसे हमारे हिमाचल में नदियां हैं, रावी है, यमुना है, फिर आपकी ब्यास है, चिनाब है, सतलुज है। जो पब्बर नदी है वो किसकी सहायक नदी है, पता है आपको? तो याद रखिएगा, सबसे पहला क्वेश्चन आता है, जो पब्बर नदी जो है वो हमारी यमुना नदी की सहायक नदी है। रखे, रखिए याद, ठीक है। यमुना नदी की सहायक नदी क्या है? पब्बर नदी। क्वेश्चन क्या था कि पब्बर नदी कहाँ से निकलती है, तो ध्यान में रखियो पब्बर नदी निकलती है चांसल पीक रोहड़ू से। अच्छा, रोहड़ू कहाँ है? शिमला डिस्ट्रिक्ट में है। जुब्बल कहाँ है? शिमला डिस्ट्रिक्ट में है। अच्छा, मैंने क्या बताया आपको सबसे पहले, जो यमुना है इसकी सहायक नदी है पब्बर। पब्बर की अगेन पब्बर की सहायक नदियां आपने दो याद रखनी है, कौन कौन सी? पतसरी, पतसरी और आंध्रा। ठीक है, जो पतसरी है वो यहां से फ्लो होकर जाती है, खड़ा पत्थर से फ्लो होकर जाती है पतसरी नदी। ठीक है, ये इतना सा फैक्ट जो है वो आपने याद रखने हैं। चलिए जी, नेक्स्ट है हमारे पास 83, मीन्स थर्ड क्वेश्चन चल रहा है इस वीडियो का। According to legend who was the earliest king of Kinnaras. Legend के अनुसार किन्नरों का सबसे पहला राजा कौन था? सिंपल सा यहां पर आपको बताया गया है। यदि कोई भी बोर्ड आपको यहां से थोड़ा सा देखो घुमा रहा है ये, ठीक है, क्वेश्चन यहां से यहां तक पूछा गया है, ये है मेन क्वेश्चन कि किन्नरों का सबसे पहला राजा कौन था? देवोदास, सुदास, प्रद्युमन या फिर कृष्ण। बताइए, शाबाश। किन्नरों का सबसे पहला राजा पता है आपको? तो याद रखिएगा किन्नरों का पहला राजा प्रद्युमन जी थे। ठीक है जी, प्रद्युमन जी जो थे वो किसके वंशज माने जाते हैं? इनके, कृष्णा जी के। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 84। बुक के नाम भी पूछे जाते हैं HPPSC द्वारा, तो बुक आपको सेपरेट वीडियो में जैसे जैसे एग्जाम आपका पास आएगा एक सेपरेट वीडियो बनाकर बुक्स के जितने भी क्वेश्चन रिपीट हुए हैं वो सारे के सारे आपको Him Rakshak चैनल पर करवा दिए जाएंगे। टेंशन आपको बिल्कुल नहीं लेनी है। ठीक है, क्वेश्चन पढ़िए। Who is the author of Himalayan Dreamland journey to Kinnarlok. अच्छा, हिंदी वाले देख लो, सेम बुक का नाम है Himalayan dreamland journey to Kinnarlok. इसके आपको लेखक का नाम बताना है। पहले हैं के मित्रा, ठीक है, बी ऑप्शन है बंसी राम शर्मा, सी ऑप्शन है एस एस नेगी, डी है एम एस रंधावा। चलिए आंसर की ओर चलते हैं। आंसर है आपका option A is the correct answer. Book का नाम बार बार रिपीट हो रहा है, सुनिए ध्यान से, Himalayan dreamland journey to किन्नो किन्नरलोक। इसके लेखक कौन थे? के मित्रा, ठीक है। चलो जी, अच्छा साथ साथ ना आप मार्क्स जरूर मेरे को बताने हैं लास्ट में, ठीक है। अभी चार क्वेश्चन हुए हैं, चार में से आपके कितने मार्क्स हैं ये भी आपने लास्ट में मेरे को बताने हैं, जितने भी क्वेश्चन हुए हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास 85, वीडियो के चल रहा है fifth question, who founded the Chamba princely state? Chamba रियासत की स्थापना किसने की थी? बड़ा ही आसान क्वेश्चन है आप सभी के लिए, हलवा क्वेश्चन है ये, सभी का एक नंबर पक्का होना चाहिए, प्लस वन सभी के आगे लगना चाहिए, ठीक है। सिली मिस्टेक बिल्कुल नहीं करनी है, ध्यान से पढ़ियो। क्या है ऑप्शन ए आदित्य वर्मन, बी है बाला वर्मन, सी है अजय वर्मन, डी है मारू वर्मन, ठीक है, मारू वर्मन। अच्छा, एक नाम आप चंबा रियासत के बारे में सुनते होंगे, एक नाम है मारू वर्मन, ठीक है, एक नाम क्या है मारू वर्मन, ठीक है, दूसरा है मेरू वर्मन। ये दोनों एक व्यक्ति नहीं है, ये दोनों अलग-अलग हैं। पहला है मारू वर्मन, ये संस्थापक हैं चंबा रियासत के, ठीक है। चंबा रियासत की स्थापना किसने की थी? मारू वर्मन ने की थी। अच्छा, मेरू वर्मन कौन थे? ये ब्रह्मपुर, जो चंबा रियासत की राजधानी थी, ब्रह्मपुर के सबसे इवन पूरी चंबा रियासत के सबसे शक्तिशाली राजाओं में से एक थे मेरू वर्मन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है हमारा, आंसर मैंने आपको बता दिया मारू वर्मन। अच्छा, इन्होंने स्थापना कब की थी? तो ये भी याद रखिए, ये भी पूछते हैं क्वेश्चन। 550 ईस्वी में इन्होंने चंबा रियासत की स्थापना की थी। अच्छा, पहली बात, और राजधानी पूछी जाती है, राजधानी क्या है? राजधानी आपने याद रखना है ब्रह्मपुर, ठीक है। राजधानी क्या है? ब्रह्मपुर, जो आज का भरमौर है, ठीक है। आपका पहला ऑप्शन है आदित्य वर्मन। अच्छा, आदित्य वर्मन क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इन्होंने क्या, इनके समय में सबसे इम्पोर्टेंट जो काम हुआ था वो ये हुआ था कि इन्होंने सबसे पहले बर्मन, जो बर्मन की उपाधि थी, जो सरनेम था, इन्होंने सबसे पहले धारण किया था। ठीक है जी, समझ गए आदित्य वर्मन क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बर्मन की उपाधि, जो बर्मन का सरनेम जो है वो सबसे पहले इन्होंने यूज किया था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये कब तक, ये इनका समय कौन सा था, तो याद रखिएगा 620 ईस्वी इन्होंने राज किया था, ये राजा बने थे। ठीक है। अच्छा, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, संस्थापक तो सभी को पता होता है कि मारू वर्मन है, बट चंबा रियासत की जो, सॉरी, चंबा रियासत के सबसे अंतिम लास्ट शासक कौन थे, ये कम ही बंदों को पता होता है। तो याद रखिएगा चंबा रियासत के सबसे लास्ट राजा थे लक्ष्मण सिंह। ठीक है जी, चलिए बैटरी भी डाउन हो गई है मोबाइल की। नेक्स्ट है, चलिए 86 क्वेश्चन पढ़ना ध्यान से, इंग्लिश वाले इंग्लिश में पढ़ो, हिंदी वाले हिंदी में पढ़ते हैं, मैं भी साथ साथ पढ़ता हूँ। In which year did Sir Henry Lawrence and his wife Honoria, Honoria, Honoria found the Lawrence School at Sanawar? Hindi वाले पढ़ लो, हेनरी लॉरेंस और उनकी पत्नी हनोरिया ने शनावर में लॉरेंस स्कूल की स्थापना किस वर्ष की थी, बताना है आपको। 1847, 1857, 1867, 1877। तो correct answer is option A is the correct answer. 1847 में इन्होंने लॉरेंस स्कूल की स्थापना की थी। कहाँ की थी? सनावर में की थी। अच्छा, सनावर कहाँ है? वो शिमला डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, ये भी आपने याद रखना है। ठीक है, चलो जी नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 87। वीडियो का चल रहा है सातवां question. At which place in Solan district of HP is Ambuja run cement plant? Hindi वाले पढ़ लो, इजी लैंग्वेज में पढ़ लो, सभी के लिए सहूलियत के लिए हमने ट्रांसलेट तो किया हुआ है। क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में किस स्थान पर अंबुजा सीमेंट संयंत्र संचालित है? सिंपल सा क्वेश्चन है, हमें ये बताओ कि अंबुजा का जो सीमेंट प्लांट है वो कहाँ लगा हुआ है सोलन में। ठीक है, घुमा रहा ये पर घूमना नहीं है। ठीक है, सिंपल सा ये क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है आपका बरारी घाट, बी है दोना घाट, सी है धारला घाट और डी है कंडा घाट। अच्छा, धारला घाट में ये अंबुजा का सीमेंट प्लांट है। ठीक है, याद रखिएगा धारला घाट। ठीक है, बाकी घाटों को आपने याद रखने हैं, नहीं रखना है, ये याद रखना है धारला घाट। चलो जी नेक्स्ट है हमारे पास 88। When was Himachal Pradesh Religious and Charitable Endowment Act passed? Himachal Pradesh धार्मिक और धर्मार्थ बंदोबस्ती अधिनियम कब पारित किया गया, ये आपने बताना है। 1984, 1988, 1992, 1994। बताइए, शाबाश। इस प्रश्न का सही उत्तर है 1984। Option A is the correct answer. चलिए नेक्स्ट है ninth question, which Sood trader of Garli establish the Bal Bharat Sabha at Shimla whose agenda was radical and revolutionary. नहीं समझ में आया क्वेश्चन, तो इसीलिए हमने हिंदी में भी ट्रांसलेट किया है। हिंदी में सुनिए, गरली के किस सूद व्यापारी ने शिमला में बाल भारत सभा की स्थापना की? ठीक है, उसका एजेंडा क्या था? उग्रवादी और क्रांतिकारी था। ये इस सूद व्यापारी का नाम बताना है। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? शिमला में एक सभा की स्थापना हुई थी, सभा का नाम था बाल भारत सभा। ठीक है, इसके संस्थापक का नाम बताना है। सिंपल सा क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन। समझ में आया क्या पूछ रहा हूं? बाल भारत सभा की स्थापना हुई थी शिमला में, इसके संस्थापक का नाम बताओ। चलो, पहला ऑप्शन है पृथ्वी चंद सूद, बी है दीनानाथ आंधी, सी है हेमचंद सूद, डी है किशोरी लाल सूद। चलिए, इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, Dinanath Andhi. Next है question number 90, how many towns have been nominated in HP under Pradhan Mantri Awas Yojana? Pradhan Mantri Awas Yojana के अंतर्गत हिमाचल प्रदेश में कितने शहरों को नामित किया गया था? 9, 13, 16, 19। इस प्रश्न का सही उत्तर था option B is the correct answer. ठीक है, अगर टाइम कम मिल रहा है क्वेश्चन पर रीड करने के लिए, आपने क्या करना है, वीडियो को पॉज करना है। ठीक है, तो आगे प्रोसीड किया करो। नेक्स्ट है question number 91, with which sport is Dipa Karmakar associated? Dipa Karmakar किस खेल से जुड़ी है? Archery, gymnastic, wrestling, weight lifting. इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, gymnastic. ये क्वेश्चन में पूछा जाता है कौन किससे एसोसिएटेड है, इमर्जिंग प्लेयर आते हैं, ठीक है, जो भी जैसे जिन्होंने नाम रोशन किया होता है वही आते हैं, जैसे नीरज चोपड़ा, फिर आपके जो भी अच्छे अच्छे प्लेयर होते हैं, ठीक है, सरफराज खान क्रिकेट के प्लेयर हैं, फिर आपके अभिषेक शर्मा क्रिकेट के प्लेयर हैं, फिर पी श्रीजेश, पी श्रीजेश भी आपको HPPSC पूछ सकता है, हॉकी के प्लेयर हैं वो, ठीक है। इन्होंने जो अभी गए थे ये ओलंपिक में, वहां पर खूब नाम रोशन किया इन्होंने, ठीक है। नेक्स्ट है 92, how many district fall in Kashmir valley of Jammu Kashmir. Jammu Kashmir की कश्मीर घाटी में कितने जिले आते हैं? 9, 10, 11, 12। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है option B is the correct answer, 10 जिले आते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 93। अच्छा सभी आप अभी कमेंट बॉक्स खोलो, चलो मेरे को आपने बताना है क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत में आप सभी को पता होगा क्विट इंडिया मूवमेंट हुआ था, हाँ जी हुआ था ना क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन, ये कब हुआ था? डेट नहीं बतानी है, ईयर बताना है आपको। ऑप्शन भी देता हूं। अच्छा 1941, 1942, 1943, 1944। मेरे को भी पता चले मेरी जो पढ़ने वाले, हमारे से पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, जो एस्पिरेंट हैं, बिल्कुल सीरियस एस्पिरेंट है, वो कितने सीरियस हैं। चलिए दीजिए जवाब, या फिर none of these, option E, इस बार ई ऑप्शन भी है ना, option E none of these, 5 option आएंगे। ई ऑप्शन आपने लगाना ही लगाना है, यदि अटेम्प्ट नहीं करना है। ई ऑप्शन का क्या मेन फंडा है ये भी बताता हूं। HPPSC ई ऑप्शन क्यों इंट्रोड्यूस किया है आप सभी को पता है। इस बार ए भी होगा, बी भी होगा, सी भी होगा और डी भी होगा। यदि आप किसी में भी चारों ऑप्शन में कोई भी नहीं आपको आता तो HPPSC बोल रहा है यदि आपने खाली छोड़ना है, नेगेटिव मार्किंग नहीं करवानी है, तो आपने ई ऑप्शन लगाना है, ठीक है, खाली नहीं छोड़ना है, आपका टाइम बर्बाद होगा ही होगा वहां पर, ठीक है। तो उसने 2 घंटे दिए हैं, मेरे को ई ऑप्शन भी चाहिए ऐसा बिल्कुल मार करके, ये HPPSC ने बोला है इस बार। चलो क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 93 क्या है, Which day is observed as Quit India Day? किस दिन को भारत छोड़ो दिवस के रूप में मनाया जाता है? 26 जनवरी, 4 अगस्त, 9 अगस्त, 2 अक्टूबर। चलिए बताइए, इस प्रश्न का सही उत्तर है option C is the correct answer, ठीक है। 2 अक्टूबर को किसकी जयंती होती है आप सभी को पता है, हमारे महात्मा गांधी जी और लाल बहादुर शास्त्री जी की, ठीक है जी। चलिए जी नेक्स्ट है हमारे पास 94, Which Mughal warrior built the Babri Masjid at Ayodhya? Mughal योद्धा ने अयोध्या में बाबर सॉरी बाबरी मस्जिद का निर्माण करवाया था। किस, किसने करवाया था? बाबर ने, मीर बाकी, जहांगीर या फिर नन ऑफ these. इस प्रश्न का सही उत्तर है Mir Baqi is the correct answer. यदि आपको टाइम कम मिल रहा है, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, जैसे ही आपके सामने क्वेश्चन आए आप वीडियो को पॉज किया, किया करिए, ठीक है। क्वेश्चन को पढ़िए और आराम से जवाब आपको देना है। चलिए 95, which airport in India is named after tribal revolutionary revolutionary Birsa Munda? Hindi में पढ़िए, नहीं समझ आया कोई चक्कर नहीं, हिंदी में पढ़ो। भारत में किस हवाई अड्डे का नाम आदिवासी क्रांतिकारी बिरसा मुंडा के नाम पर रखा गया है? पहला ऑप्शन है Bagdogra, B Patna, C Ranchi, D Dibrugarh. इस प्रश्न का सही आंसर है option C is the correct answer, Ranchi. अच्छा, रांची कहाँ है? रांची है आपकी झारखंड में, ठीक है जी। झारखंड के ही प्रसिद्ध क्रांतिकारी का नाम था बिरसा मुंडा जी। चलिए जी, नेक्स्ट है 96, कंबोडिया की राजधानी बतानी है आपको। कंबोडिया की राजधानी बताओ। केम्पोंगचन, पनोमपेन, भट्टमबंग या फिर अंकोरवाट। इस प्रश्न का सही उत्तर है Phnom Penh. Option B is the correct answer, ठीक है, option B is the correct answer. अच्छा, डी ऑप्शन आपने सुना सुना लग रहा है आपको। यदि आपने लूसेंट की बुक कवर करी होगी, वहां पर नोट बनाकर लिखा हुआ है क्वेश्चन ये आता है पेपर में, ठीक है, HPPSC भी पूछ रहा है, अंकोर वाट के रिलेटेड ये पूछ रहा है वो, अंकोर वाट का मंदिर कहाँ है, अंकोर वाट का मंदिर कहाँ है, तो आपने जवाब देना है कंबोडिया में है, ठीक है। अंकोर वाट का मंदिर कहाँ है? कंबोडिया में। चलिए जी, नेक्स्ट है question number 98, before declaring independence in 1991 Macedonia was a part of. Simple सा क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है 1991 में स्वतंत्रता की घोषणा करने से पहले मैसिडोनिया किसका हिस्सा था? अल्बानिया का, युगोस्लाविया का, सर्बिया का, क्रोएशिया का। इस प्रश्न का सही उत्तर है जो मैसिडोनिया था उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले जो था मैसिडोनिया युगोस्लाविया का हिस्सा था, ठीक है। युगोस्लाविया कहाँ है? Option B is the correct answer, ठीक है, ये युगोस्लाविया का हिस्सा था। Option B is the correct answer. चलिए जी, यहाँ तक थी वीडियो। हमने कितने क्वेश्चन डिस्कस किए? 16 ये हो गए, 17, ठीक है। चलिए जी, मेरे को बताओ 17 में से कितने मार्क्स आए, ठीक है।
पता क्या होगा, अब आप पैटर्न धीरे धीरे समझ रहे हो। मेन फंडा क्या होगा, किसी के अभी सात आ रहे होंगे, ये मैंने नहीं बताने, मेरी बेइज्जती होगी, नहीं होती यार, ठीक है। कोई भी है, मेरे चार बन रहे हैं, मेरे तीन बन रहे हैं, कोई कोई जीरो वाला भी होगा मेरा भाई, कोई कोई एक वाला होगा, ठीक है। दस से ऊपर बड़ा ही कम, ना के बराबर एस्पिरेंट होगा दस के ऊपर, ठीक है। चलो को चलो अच्छा, हिम्मत करके कमेंट बॉक्स में आइए और मेरे को बताइए। सबसे पहला क्वेश्चन जो मैंने पूछा है वो मार्क्स नहीं बताने तो वो बता दो, क्विट इंडिया मूवमेंट किस ईयर हुआ था, क्विट इंडिया मूवमेंट किस ईयर हुआ था, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष हुआ था ये बता दो, मार्क्स नहीं बताने तो कोई चक्कर नहीं, मार्क्स बताने चाहिए बट, ठीक है। ईमानदारी अपनी जगह है, सत्रह में से मार्क्स कितने आए हैं ये आपको ज़रूर बताना है। अच्छा मेरे को बताओ आज की वीडियो कैसी लगी। वीडियो यहाँ तक सुनने के लिए, देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। आप सीरियस हो, आपको भगवान जो है वो इस बार हिमाचल प्रदेश पुलिस में ज़रूर सिलेक्शन करने में मदद करेंगे, ठीक है जी। वीडियो को लाइक करें, जैसे बच्चों में शेयर करें, अच्छा सा कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, ठीक है जी। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बहुत कुछ ऑन द वे है। आपको इस बार कोई भी तैयारी में कमी पेशी नहीं रहने वाली है, इसका वादा रहा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।